जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में job notification में। जैसे कि मैं आपके लिए डेली वीडियोस लेके आते रहता हूँ जॉब वैकेंसी के रिगार्डिंग। आज भी मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें वैकेंसी मैं एक्सप्लेन करूँगा Medhaj Power में जो निकली है। Medhaj Power बहुत बड़ा ग्रुप है दोस्तों, आप इसको गूगल करके देख सकते हैं। इस हर सेक्टर में ये वर्क करता है। आज जो वैकेंसी निकल कर आ रही है वो पावर सेक्टर में निकल कर आ रही है। मैं इसके बारे में आपको पूरे डिटेल वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को विदाउट स्किप के अच्छे से देखिए, एंड तक देखिए। कौन से कौन से प्रॉब्लम आने वाले फिल करते वक्त मैं आपको सभी प्रॉब्लम भी बताऊंगा दोस्तों। तो मैं शुरू करता हूँ। इसमें सभी तरह के ब्रांचेस एलिजिबल हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे civil, mechanical, electrical, E N C, S C S, I T, chemical. ये मैंने इसलिए लिखे है क्योंकि ये कोर ब्रांचेस है। और जैसे कि आपने नीचे भी देखा होगा All Branches, सभी तरह के ब्रांचेस इसमें एलिजिबल है। नो आपसे कोई एग्ज़ाम नहीं ली जाएगी, ना कोई फीस ली जाएगी दोस्तों। बस आपको एक इंटरव्यू प्रोसेस पास करना होगा। आपको ये जो जॉब लगेंगी ये परमानेंट जॉब जैसे ही समझिए। क्यों? Because ये रीज़न, ये बड़े बड़े कंपनियों में जब जॉब मिलती है आपको एक अच्छी सैलरी प्रोवाइड की जाती है, उसके साथ आपको अलाउंसेस भी प्रोवाइड किए जाते हैं। इसमें 2021 से लेके 2018 तक पास आउट एलिजिबल है। इसमें freshers और एक्सपीरियंस दोनों एलिजिबल है। जो रिक्रूटमेंट हो रही है 2022 की hiring हो रही है। तो इसमें कैसे अप्लाई करना है दोस्तों, मैं आपको एक एक स्टेप वाइज बताऊंगा। वीडियो उससे पहले आप हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, आपके प्यार की हमें बहुत ज़रूरत है। और लाइक कर दिया अगर वीडियो पसंद आया होगा तो। और एक रिक्वेस्ट आपसे और है कि जिनको नीड है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सबके साथ शेयर कर दीजिए, जिनको नीड है उनके साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए। हो सके तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि पता नहीं किसको हेल्प हो जाए। और दोस्तों इसमें B E, B tech, diploma, any type के ग्रेजुएशन वाले एलिजिबल है। सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी में पोजीशन ओपन हुई है, तो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हम Medhaj Power के ऑफिशियल साइट पर आ गए। इधर आगे कैसे अप्लाई करना है, किधर जाना है, मैं आगे आपको बता रहा हूँ। तो वीडियो को अच्छे से देखिए विदाउट स्किप किए। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे राइट कॉर्नर में थ्री लाइन है, वहाँ पे क्लिक करना है आपको, करियर्स पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे आप करियर्स पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने एक टैब ओपन होगा, उसमें दिख जाएगा कौन कौन एलिजिबल है। तो मैंने जैसे कि बताया था सभी तरह के ब्रांचेस इसमें एलिजिबल है, किधर कौन कौन एलिजिबल है मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट जो वैकेंसी देख रहे हैं आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के बारे में देख रहे हैं, उसकी क्वालिफिकेशन मांगी है BTech in electrical engineer, BE BTech वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, आप फ्रेशर है इसमें एलिजिबल है। जॉब आपकी जो रहेगी पैन india में रहेगी। पैन india मतलब क्या होता है दोस्तों, ऑल ओवर the India कहीं पर भी आपको लोकेशन दे सकते हैं जॉब के लिए। इसमें आपको स्पेशल रिमार्क बोला है electrical engineer fresher and experience.
सेकंड जो वैकेंसी है वो सिविल इंजीनियर वालों के लिए, इसमें बीटेक सिविल वाले अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस freshers वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो कोई ऐसी नीड नहीं है एक दो साल का एक्सपीरियंस होता है, आप कितने साल का भी एक्सपीरियंस इसमें एलिजिबल है। उसके बाद आपकी जॉब लोकेशन में जैसे कि पहले बताया था पैन india में रहेगी, civil engineer, fresher and experience. उसके बाद नॉन टेक्निकल और टेक्निकल बोथ, इसमें जैसे कि आप दिखाए एनी, मैंने जैसे थंबनेल में लिखा था एनी ग्रेजुएशन, आप इसमें अप्लाई कर दीजिए दोस्तों, इसमें ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। मिनिमम एक्सपीरियंस एनी मांगा है, मतलब आप ज़ीरो एक्सपीरियंस मतलब फ्रेशर हो तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। नॉन टेक्निकल में कर दीजिए दोस्तों, जिनका अगर जॉब की नीड हो तो वो इसमें अप्लाई कर दीजिए। और इसके बाद आप अपने डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र करा सकते हैं, बहुत बड़ा ग्रुप है तो इसमें इंटर डिपार्टमेंटल आप अगर ट्रांसफ़र कराना चाहेंगे तो हो सकता है। पहले आप इसमें लगना ज़रूरी है दोस्तों। और मेन बात दोस्तों, आपको अप्लाई करते रहना है। आपको ऐसा नहीं होगा कि आप एक पत्थर मारेंगे पेड़ पर और आम नीचे गिर जाएगा, आपको पत्थर मारते रहना पड़ेगा, फिर आपको सक्सेस इजी है दोस्तों, आपके लिए ट्राई करते रहना होगा। जिस दिन आपने ट्राई करना बंद कर दिया ना, सक्सेस नहीं मिलेगी दोस्तों। तो चलिए मैं आगे बताता हूँ। इसमें देखिए S C A D expert, ये एक्सपीरियंस वालों के लिए, B tech double E, triple E, E C, E I, C S I T वाले के लिए सिक्स प्लस एक्सपीरियंस मांगा है इन्होंने। आपकी जो लोकेशन रहेगी वो पैन india में रहेगी। और जैसे कि देख पा रहे होंगे experience in handling technical specification in I T system, D M S, जैसे कि आपको आने चाहिए। Smart metering expert double E मांगा गया है बीटेक में, आपको एक्सपीरियंस दस साल का चाहिए इसमें। ये सभी जो पोस्टेस जो नीचे है वो एक्सपीरियंस वालों के लिए दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। ये जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए जो पोस्ट है डबल ई और ट्रिपल ई के लिए है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और इलेक्ट्रिकल के लिए, इसमें दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है इन पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद है मैकेनिकल वालों के लिए, मैकेनिकल के पास जिनका दो ईयर का एक्सपीरियंस है उसमें एलिजिबल है। इसमें एक्सपीरियंस आपको चाहिए ही, वाटर सेक्टर में चाहिए। उसके बाद सिविल इंजीनियर, सिविल इंजीनियर के बहुत से मैसेज आते हैं दोस्तों, एक्सपीरियंस वालों के भी आते हैं, फ्रेशर वालों के भी आते हैं। तो मुझे मोस्ट ऑफ जो आते हैं वो एक्सपीरियंस होल्डर ही आते हैं। तो आपको मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होगा तो आप इसमें अप्लाई कर दीजिए दोस्तों। ये जो सिविल इंजीनियर की पोस्ट है इसमें अप्लाई कर दीजिए। वाटर सेक्टर में अगर आप जानते होंगे तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद है अकाउंट एग्जीक्यूटिव, बीकॉम वालों के लिए है, जैसे कि सी एस I T वालों के लिए पी एच पी डेवलपर की है। तो आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, जैसे कि आप नीचे देख पा रहे होंगे अप्लाई नाउ का बटन है, वहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद एक पेज ओपन होगा, उस पर क्या क्या फिल करना है दोस्तों मैं आपको आपको स्टेप वाइज बताऊंगा, तो अच्छे से देखिए। तो आप जैसे पहले कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो ज़रूर देखिए दोस्तों। ये है आप, आप इनके नाम देख पा रहे होंगे दोस्तों, कौन से कौन से किधर किधर अप्लाई करना है, तो आप उस पर ज़रूर क्लिक कीजिए। जैसे कि मैंने सभी एनी ग्रेजुएट के लिए बता रहा हूँ, तो नॉन टेक्निकल के लिए किया मैंने दोस्तों। उसके बाद हो गया ये, और उसको राइट क्लिक कर दूँगा।
होने के बाद उसके बाद आपको दिखेगा नाम, first name, last name, father name, date of birth, email ID, phone number, current state, current city, present address दिखेगा आपको। ये सब फिल करना है, टेन के मार्क वगैरह, पासिंग ईयर, ट्वेल्थ, आपने क्या पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं होगा तो ग्रेजुएशन के आप यूजी के भर दीजिए सब कुछ जो है। जो स्टार में मार्क है वो आपको भरना कंपलसरी है। उसके बाद एम्प्लॉयर डिटेल, अगर आप फ्रेशर होंगे तो आप बस फ्रेशर पर क्लिक कीजिए, बाद में ये सब आपके टैब बंद हो जाएंगे जो एक इसके लिए मांगे गए हैं एक्सपीरियंस वालों के लिए। उसके बाद आपको जो employment, other detail, preferred location, preferred location पूछी जाएगी दोस्तों आपको, आप कौन से इसमें चाहते हैं, स्टेट में चाहते हैं, उसके हिसाब से आपको इधर अपनी cv अपलोड करनी है। cv और resume वो कुछ भी हो सकता है, आप इधर ज़रूर अपलोड कीजिए दोस्तों। उसके बाद लैंग्वेज नोन, आप इसमें मैं कंसिडर करूँगा कि दोनों डालिए, इंग्लिश और हिंदी डाल दीजिए, एक ही मत कीजिए, दोनों चूज़ कीजिए। जेंडर है आप डाल दीजिए। Member of an any profession body, आप जानते हो क्या कोई ऐसे। अदर आपको डालना है नोटेबल अचीवमेंट, आपके पास कोई अचीवमेंट होंगी। अचीवमेंट मतलब क्या होगा, अगर आपने कोई कोर्स किया होगा या कहीं कॉलेज में वगैरह कोई स्पोर्ट वगैरह, वो डाल दीजिए ज़रूर। उसमें कीवर्ड क्या डालना है दोस्तों, कीवर्ड मैंने आपके ब्रांच रिगार्डिंग आपको कौन से सॉफ्टवेयर या कौन से स्किल आते हैं, वो स्किल मैंडेटरी है उस जॉब के लिए, वो आपको डालने हैं इसमें स्किल। आप जैसे कि resume में डालते हो स्किल, जैसे फॉर एग्जांपल सिविल वालों के लिए, सिविल वाले डालते हैं ऑटो कैड वगैरह, वो डाल दीजिए ज़रूर। उसके बाद स्पेशल रिमार्क बाय कैंडिडेट, इधर अपना कवर लेटर ऐड कर दीजिए दोस्तों। आप कवर लेटर ऐड कर सकते हैं या इसमें कोई अपनी एक बात बता सकते हैं, उसके बाद सबमिट कर दीजिए दोस्तों। और स्पेशल रिमार्क में आप अपने फर्म के या कंपनी के बारे में कुछ डाल सकते हैं, आप, आप पर, आप पर डिपेंड है आप क्या डालना चाहते हैं। मैं बोलूँगा कंपनी के बारे में ज़रूर डाल दीजिए और हो उसके बाद आप सबमिट डिटेल्स पर ज़रूर क्लिक कीजिए और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो वीडियो अगर पसंद आएगा दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिए और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए। आपके प्यार की हमें बहुत ज़रूरत है दोस्तों। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।